तो गाइज अभी आप जो ऑडियो सुन रहे हैं वो रिकॉर्ड हो रहा है Sennheiser mic के साथ, जो कि DJI Osmo Action 3 को कनेक्टेड है अभी। और
Hello guys, this is Prithvi and welcome back to my YouTube channel. तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ मेरे न्यू motovlog setup के बारे में, जो कि होने वाला है सबसे easiest motovlog setup ever. तो चलिए शुरू करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अपने को लगेगा हेलमेट, जो कि सबसे इम्पोर्टेंट है, और उसके ऊपर मैंने ये माउंट लगा दिया है, आप देख सकते हो ब्लू आर्मर का GoPro mount. तो ये आपको स्टिक कर लेना है। और सेकंड होने वाला है अपना माइक। तो मैंने Sennheiser का टाइप सी वाला माइक लिया है, जो डायरेक्ट कैमरा में लगेगा, एडाप्टर की कोई ज़रूरत नहीं है इसमें। और थर्ड है अपना ये जे माउंट, जो कि हेलमेट में यहाँ पे लगेगा आगे, उसके ऊपर अपना एक्शन कैमरा बैठेगा। तो ये थर्ड। और फोर्थ है मेनली अपना एक्शन कैमरा। तो ये है मेरा DJI Action 3, जो कि मैंने रिसेंटली परचेज़ किया है, आपने वो वीडियो देखा ही होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाता हूँ कि कैसे सेट करना है, तो वीडियो को लास्ट तक देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइज़ ये है Sennheiser का XS Lav USB C type mic, जो कि अपना एक्शन कैम में डायरेक्ट लगेगा, एडाप्टर की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये C type है। और Action 3 में भी यहाँ पे पोर्ट डायरेक्ट C type का दिया है, तो वो एक अच्छी बात है, अपने को एडाप्टर की कोई ज़रूरत नहीं है। तो आप देख सकते हो मैंने ऑलरेडी माइक हेलमेट के अंदर सेटअप कर लिया है। ये उसकी कॉर्ड देख सकते हो आप, C type है, जो डायरेक्ट एक्शन कैम में लगेगी। और यहाँ पे मैंने माइक अंदर सेट कर दिया है, देख सकते हो। अंदर अभी दिखेगा नहीं, मैंने वायरिंग पूरा अंदर पैडिंग के अंदर से किया है। और ये है अपना माइक यहाँ पे, और उसको मैंने डेड कैट भी लगा दिया है। तो एक गाइज नोट कर लो गाइज कि माइक के साथ अपने को डेड कैट नहीं मिलता है, वो अपने को अलग से लेना पड़ेगा। मेरा ओल्ड सेटअप था, उसमें ऑलरेडी डेड कैट था, तो मैंने वही उठा के इसमें लगा दिया है माइक में, यहाँ पे लगाना है आपको, तो मैंने कर दिया ऑलरेडी। और अभी मैं इसके बारे में बताता हूँ। यह है एक्शन प्रो का जे माउंट, जो कि यहाँ पे लगेगा हेलमेट में। और यह है DJI का मैग्नेटिक माउंट, आप देख सकते हो DJI नाम लिखा है यहाँ पे। ये कैमरा के साथ ही आता है, अपने को 2 पीस मिलता है, मतलब दो ही है, अगर एक गुम गया तो दूसरा आप यूज़ कर सकते हो। तो मैंने ऑलरेडी लगा दिया है, तो इसके ऊपर लगाते हैं अभी।
तो ये ऐसे फिट हो जाता है, आप देख सकते हो। स्क्रू निकालने की ज़रूरत नहीं है बार बार, डायरेक्ट मैग्नेटिक माउंट है। मैं आपको दिखाता हूँ आगे। तो ये तो आपको पता चल गया हो गया कि माइक सेटअप कर लेना है अंदर पूरा। तो गाइस अभी आते हैं अपने मेन कैरेक्टर पे ऊपर, जो कि होने वाला है अपना एक्शन कैम। तो ये उसका बैटरी पैक, और इसमें आप देख सकते हो कि एक बटन दिया है तो आपको बैटरी लेवल पता चलता है। ग्रीन है तो 100% है, और अगर ये रेड हुआ तो मतलब थोड़ा कम है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखो 3 बैटरी आता है इसके साथ। तो अपन फटाफट बैटरी इंस्टॉल करके मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये साइड से अपना ओपन होगा बैटरी का, तो बैटरी इंसर्ट कर लेते हैं अंदर। मैंने ऑलरेडी यहाँ पे SD card डाल दिया, आप देख सकते हो, एक्सट्रीम प्रो वाला। और इसमें और एक अच्छी बात है कि आप अगर SD card डाल रहे हो दूसरा कौन सा, तो वो SD card support नहीं कर रहा है, तो ये डिस्प्ले एक मैसेज आएगा, नोटिफिकेशन आएगा कि ये SD card support नहीं करेगा। तो एक अच्छी बात है जो आपको GoPro में देखने नहीं मिलती है। तो चलिए बैटरी इंसर्ट करते हैं। और माइक के लिए आपको ये पैनल निकालना पड़ेगा, आप देख सकते हो, ये देखो ये वाला। तो मैं आपको बताता हूँ ये कैसे निकालना है। तो ये एरो दिया है, उसको थोड़ा सा प्रेस करके अपने को नीचे लेना है, तो ये ओपन होता है ऐसे। और यहाँ पे दिया है C type port, ये देखो। तो ये आपको निकालना कैसे है वो मैं आपको बताता हूँ। ये लगा के भी आप वो पिन लगा सकते हो, पर वो इसका भरोसा नहीं है, अगर बाइक तेज़ चलाओगे तो ये गिर भी सकता है। तो इसके लिए सेफ्टी है कि आप निकाल दो। तो ये कैसे निकलता है मैं आपको दिखाता हूँ। ये प्रेस करना है आपको पीछे साइड, थोड़ा ही प्रेस करना है, देखो पीछे लेके ये बस ये ऐसे निकलता है। और लगाते कैसे वो भी आपको दिखाता हूँ, सेम प्रोसेस है, आपको सिर्फ ये प्रेस करके ऐसा ये करना है। तो ये निकल गया। अभी अपन लगाते हैं एक केस, जो कि प्रोटेक्टिव केस है इसका, देख सकते हो। और यहाँ पे भी इसको मैग्नेटिक माउंट का ऑप्शन दिया है और कैमरे में यहाँ पे दिया है। तो ये लगाने से आप मतलब रील्स और शॉर्ट्स ये कर सकते हो इसके लिए। तो ये फटाफट लगा के लेते हैं। तो ये ऐसे अंदर जाएगा, सिर्फ प्रेस करना है और ये ऊपर से ऐसे लॉक हो जाएगा। That's it, हो गया। तो मैं अब आपको स्टार्ट करके दिखाता हूँ। लेफ़्ट साइड में इसका पावर ऑन का बटन है, तो थोड़ा 2 सेकंड प्रेस करके चालू हो जाएगा। देखो चालू हो गया। तो अभी इसमें माइक कनेक्टेड नहीं है, तो अभी वो ऑप्शन बता रहा नहीं है। तो फटाफट मैं माइक हेलमेट पे लगा के आपको दिखाता हूँ कैसे सीन है इसका।
तो गाइस अभी मैं आपको माइक कनेक्ट करके दिखा रहा हूँ। सिर्फ ये सी पोर्ट का जो है वो यहाँ पे कनेक्ट करना है, आप देख सकते हो। तो ये कनेक्ट हो चुका है, देख सकते हो देखो। और यहाँ पे माइक का साइन दिख रहा है, देखो ब्लिंक हो रहा है, मतलब माइक कनेक्ट हो गया आपका। अगर ये ब्लिंक नहीं हो रहा है तो समझो माइक कनेक्ट नहीं हुआ है बराबर, तो आप चेक कर लेना हेलमेट पे लगाने से पहले। तो अभी तो ये हो गया है, ये देखो ब्लिंक कर रहा है। तो फटाफट ये हेलमेट के ऊपर लगाता हूँ और आपको दिखाता हूँ। तो गाइस मैं अभी आपको दिखाता हूँ कि एक्शन कैमरा अपना हेलमेट पे कैसा माउंट होगा। ये देखो, तो इसका मैग्नेटिक माउंट, तो आपको सिर्फ ये इसके पास लेके जाना है और क्लिक करके एक साउंड आएगा तो ये कनेक्ट हो गया है लॉक। ये देखो निकलेगा नहीं अभी। यही है इसका प्रोसेस। ये मुझे सबसे अच्छा लगा, नहीं तो गोप्रो में आपको ये बार बार स्क्रू निकालना पड़ता था और उसको वापस बैठा के फिर वापस स्क्रू टाइट करो, एंगल देखो, इसकी कोई झंझटमारी नहीं है अभी। ये डायरेक्ट माउंट है तो आपका एंगल भी चेंज नहीं होगा और आपके लिए अच्छा होगा फटक से। तो ये निकलते कैसे है देखो, तो माउंट के नीचे ना एक दो पिन है ऐसा, वो प्रेस करके निकल जाता है ऐसे। और आपको अगर रील्स और शॉर्ट्स के लिए चाहिए तो ये देखो यहाँ पे दिया है मैग्नेटिक माउंट, तो सिर्फ ये ऐसा क्लिक करके साउंड आएगा तो समझो हो गया है। ये देखो, तो ये मुझे इसकी सबसे अच्छी बात लगी। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ये एक मिनट, माइक लगा के क्लिक का साउंड आया, हो गया। और अपना अभी एक कॉर्ड है सी टाइप, वो डायरेक्टली अभी इसमें कनेक्ट करेंगे। तो ये कनेक्ट हो चुका है अभी, देख सकते हो, ये देखो। तो ये सेटअप सिर्फ इतना ही दिखता है देखो। तो ये मुझे सबसे Easiest motovlog setup लगा, नहीं तो गोप्रो में अपने को माइक एडाप्टर नहीं तो मीडिया मोड लगाना पड़ता था, वो सेटअप तो बहुत बड़ा हो जाता था मतलब ऐसे। और माइक सा पीछे से कनेक्ट होता था तो पीछे आपको एंगल के लिए भी जगह नहीं मिलता था। तो ये मुझे सबसे अच्छा लगा, ये देखो। तो अभी आपको ऑन करके दिखाता हूँ। तो ये देखो अभी ऑन हो चुका है। और इसकी एक अच्छी बात है कि ये देखो इसका फ्रंट में भी टच स्क्रीन है, तो यहाँ से भी आप सेटिंग कर सकते हो। आपको वीडियो मोड चेंज करना है जो भी है वो आपका, वो यहाँ से कर सकते हो। ये देखो अभी माइक तो कनेक्ट हो चुका है, ये देखो ब्लिंक हो रहा है माइक, मतलब कि ये मेरा माइक कनेक्टेड है। तो ये है अपना सेटअप। तो अभी इसको बाहर जाके बाइक पे अपन देखते इसकी ऑडियो क्वालिटी क्या है, सीन सब, तो मैं आपको दिखाता हूँ। तो आपको डायरेक्ट अभी बाइक पे मिलता हूँ मैं।
तो गाइस अभी आप जो ऑडियो सुन रहे हैं वो रिकॉर्ड हो रहा है Sennheiser mic के साथ, जो कि DJI Osmo Action 3 को कनेक्टेड है अभी, और आवाज़ अभी उसमें से ही रिकॉर्ड हो रही है। तो आपको एक अभी आइडिया देता हूँ मैं कि आवाज़ इसका क्वालिटी कैसा और बैकग्राउंड नॉइज़ कितने हद तक ये कम कर सकता है। तो ये अभी टेस्ट करने वाले हैं। तो मैं जानबूझकर अभी हाईवे पे आ चुका हूँ क्योंकि यहाँ पे बैकग्राउंड नॉइज़ थोड़ा ज़्यादा रहेगा गाड़ियों का। तो ये माइक कितने हद तक कम कर सकता है वो मुझे पता चल जाएगा, तो वो भी आप देख लो अभी। तो अभी टेस्ट चालू करते हैं। तो थोड़ा अभी बाइक फास्ट चलाता हूँ तो आपको थोड़ा पता चल जाएगा कि ऑडियो कितने कम आ रहा है कि ज़्यादा आ रहा है और आवाज़ कितनी फट रही है, वो भी आपको समझ जाएगा और मुझे भी समझ जाएगा एडिटिंग में। और ये वीडियो लास्ट तक देखना गाइस, क्योंकि मैं एक सेटिंग बताने वाला हूँ इसका, जिससे आपका नॉइज़ है ना फटेगा नहीं। क्योंकि DJI में एक ये है कि वो ज़्यादा आवाज़ लेता है, मतलब माइक कनेक्ट करेंगे तो मैं एक सेटिंग बताने वाला हूँ लास्ट में, तो वीडियो को लास्ट तक देखना, उससे आपका नॉइज़ भी अच्छा आएगा और बैकग्राउंड में भी जो विंड नॉइज़ है वो भी बहुत कम हो जाएगा। तो अभी एक आपको आइडिया लग चुकी होगी कि ऑडियो कैसा रिकॉर्ड हो रहा है इस कैमरे में अभी एक्सटर्नल माइक के साथ। तो अभी थोड़ी देर आगे चलते और आगे से यू टर्न लेते। तो गाइज़ अभी आपको एक आइडिया आ चुका होगा कि ऑडियो कैसा रिकॉर्ड हो रहा है ये सेटअप के साथ। तो अभी मैं आपको वापस सेटिंग बताने जाता हूँ, तो चले चलते मैं आपको सेटिंग बताता हूँ जो आपको एक्शन कैम में करना है ऑडियो रिकॉर्डिंग से पहले। तो चलिए दिखाता हूँ आपको।
तो गाइज़ अभी मैं आपको सबसे इम्पोर्टेंट सेटिंग बताने वाला हूँ एक्सटर्नल माइक का, तो ये ध्यान से देखना। अगर आपने सेटिंग नहीं की तो आपका ऑडियो डिस्टॉर्ट होगा, तो ये ध्यान से देखना, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ। तो सबसे पहले आपको राइट साइड में सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है और जाना है ऑडियो में। ये देखो, और लेफ्ट साइड में ऑडियो है, तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको ये सेटिंग दिख रहा होगा चैनल। तो चैनल में आपको ये स्टीरियो नहीं रखना है, ध्यान से देखना, स्टीरियो नहीं रखना है, आपको मोनो रखना है। और गेन में जाके तो डिफ़ॉल्ट सेटिंग उसका 0 होता है समथिंग, तो 0 होता है डिफ़ॉल्ट, तो आपको ये -10 करना है। ये सेटिंग आपको करना ही है क्योंकि डिफ़ॉल्ट में जो ये ऑडियो लेता है एक्सटर्नल माइक से वो डिस्टॉर्ट होता है, मतलब ज़्यादा लेता है बहुत, और आपका माइक आपके माउथ के बहुत पास रहता है हेलमेट में, तो और अजीब लगता है। तो आपको ये सेटिंग करना ही होगा। तो ये था आज का वीडियो, मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा motovlog setup बता दिया है मेरा। I hope आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर देना वीडियो, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो आज का व्लॉग मैं यहीं पर एंड करता हूँ। Thanks for watching the video, ride safe.